दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं कि YouTube का वीडियो हम home screen पे चला रहे हैं, मोबाइल के home screen पे लाइव चला रहे हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आप ये भी चाहते हैं कि हमारा YouTube का वीडियो जो है कि मोबाइल के home स्क्रीन पे चले और हम दूसरे एप्लीकेशन के अंदर कोई भी यहाँ पे जितने भी एप्लीकेशन है आपका उस पर कोई काम करे, व्हाट्सएप पे कोई चैटिंग करे या आपके मान जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप चाहते हो कि कोई भी एप्लीकेशन और भी हम यूट्यूब के वीडियो को मोबाइल के home स्क्रीन पर चलाकर जैसे प्ले स्टोर को ओपन करना चाहते हो तो बहुत आसानी से प्ले स्टोर को ओपन कर सकते हैं। आप ये वीडियो चल रहा है, आप जैसे कोई भी एप्लीकेशन के अंदर काम करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो, हम आप सबको लाइव प्रूफ करके दिखा रहे हैं। जैसे आपके पास कोई भी एप्लीकेशन हो, सेटिंग है तो सेटिंग को भी आप ओपन कर सकते हैं। सेटिंग के अंदर में अगर आप कोई काम करना चाहते हैं तो आप अपने फोन के सेटिंग के अंदर भी काम कर सकते हैं। मतलब एनीबडी आपके फोन के अंदर कोई भी एप्लीकेशन है, कोई भी एप्लीकेशन के अंदर काम कर सकते हैं या गूगल के ऊपर भी आप काम कर सकते हैं आप यूट्यूब के वीडियो चलाकर। जैसे कि आप देख सकते हैं हम लाइव आप लोग को दिखा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं और यूट्यूब का वीडियो चलाकर आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं दोस्तों, आप कुछ भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, कुछ भी टाइप कर सकते हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं और आप ये भी यूट्यूब का वीडियो भी देख सकते हैं आप मोबाइल पे। अगर आप भी जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहिए। तो कैसे करना है सब स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूँ।
लाइव प्रूफ
वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा नॉलेजफुल और बहुत ही काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको हम बता देते हैं कि आप कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको यूट्यूब एप्लीकेशन जो है आपका यूट्यूब ऐप वाला, इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है ऐप इन्फो का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे पी आई पी आई का ये सेटिंग है। देखिए जब अगर आपके पास पुराना फोन होगा तो पी आई पी आई के देखने को, नहीं तो आपको पिक्चर इन पिक्चर का सेटिंग मिलेगा। ये सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। जैसे ये सेटिंग को ऑन कर देंगे उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है। ठीक है, उसके बाद वापस से आपको अपने फोन के यूट्यूब को ओपन कर लेना है। जब यहाँ पे यूट्यूब को ओपन करेंगे तो देखिए यही गाना हमारा चल रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जहाँ मन तहाँ यही गाना जो है चल रहा है। तो आप कोई भी गाना को चलाना तो यहाँ से ये शेयर वाला है, शेयर को क्लिक करना है। जैसे शेयर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आना है, इसको यहाँ मोर का सेटिंग है, मोर पे क्लिक करना है। जैसे मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपके फोन के अंदर जितने भी एप्लीकेशन होंगे, देखिए तो आपको करना क्या है कि क्रोम ब्राउजर पे आ जाना है। क्रोम ब्राउजर पे आना है। यहाँ पे देखिए क्रोम ब्राउजर पे जब आएंगे तो क्रोम ब्राउजर आपका इस तरह खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ थ्री डॉट होगा, थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ डेस्कटॉप साइड होगा, तो आपको यहाँ डेस्कटॉप मोड में कर लेना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है ना बड़ा करने का यहाँ पे एक आइकन है बड़ा करने का, इस बड़ा करने वाले आइकन पे ऐसे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो जो वीडियो है ना वो बड़ा हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बड़ा हो गया और सारा कुछ हट गया। उसके बाद यहाँ से करना क्या है, इसको कट कर देना है, डायरेक्ट कट कर देना है। जब कट कर देंगे तो ये वीडियो देखिए मोबाइल के आपके home screen पे आ गया। आप जिधर चाहेंगे उधर कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आप कोई भी एप्लीकेशन को यूज भी कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मान लीजिए हमारा फोटो वाला एप्लीकेशन है तो इसे हम यूज कर सकते हैं, वीडियो चल रहा है तो इस तरीके से दोस्तों आप कर सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन को। जैसे सेटिंग है, सेटिंग को आप ओपन कर लीजिएगा, कोई भी काम कर सकते हैं। तो दोस्तों अपने यूट्यूब को वीडियो मोबाइल के home screen पर चलाते हुए किसी भी काम को आप कर सकते हैं। मान लीजिए आप ट्रेडिंग करते हैं, कोई वीडियो देखना है आपको तो वीडियो देख रहे हैं और ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा, आपका नुकसान भी नहीं होगा। तो आप इस तरीके से दोस्तों आप बहुत सारे काम को कर सकते हैं। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे कि आप अपने youtube video को मोबाइल के home screen पे कैसे प्ले करके देख सकते हैं, वो भी लाइव। सब कुछ इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ करके दिखा दिया। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय टाटा, मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।